Hello friends, recently Uttarakhand government UCC को स्टेट में लागू करने की तैयारी में है। uttarakhand assembly में ये बिल टेबल पर रख दिया गया है। अगर ये बिल अप्लाई हो जाता है और एक कानून में कन्वर्ट होता है तो uttarakhand इंडिपेंडेंट इंडिया का पहला स्टेट होगा जहाँ पर UCC है। इसके अलावा UCC गोवा में भी है, लेकिन गोवा में ये UCC हमने लागू नहीं किया। 1961 में जब पुर्तगीज चले गए तो पुर्तगीज सिविल कोड वहाँ पर पहले से था, उसी का नाम चेंज कर कर गोवा सिविल कोड रख दिया गया। आइए जानते हैं UCC के बारे में। UCC stands for Uniform Civil Code. As the name suggests, it means uniformity, यानी कि एक रूपता सिविल कोड्स या सिविल लॉज में। सिविल लॉज क्या होते हैं? जो सिविल मामलों को जज करें। सिविल मामले जैसे कि marriage, divorce, succession, adoption, live in relationships, ये सारे सिविल लॉज हैं। तो क्या अभी ये सारे सिविल मामले एक ही लॉ से रेगुलेट नहीं होते? जी नहीं। Hindus, Jains, Muslims, Buddhist, Sikhs, Parsis, Jews सबके अलग सेपरेट सिविल सिविल कोड्स हैं और सब अपने अपने कोड से रेगुलेट होते हैं। क्या कॉन्स्टिट्यूशन में UCC के लिए कोई प्रोविज़न है? जी हाँ, article 44 of Indian constitution talks about uniform civil code. अगर कॉन्स्टिट्यूशन में सिविल कोड के बारे में बात है, Uniform Civil Code के बारे में बात है, तो अब तक ये लागू क्यों नहीं हुआ? क्योंकि ये DPSP का पार्ट है, यानी कि directive principles of state policy. ये लीगली एनफोर्सेबल नहीं होते। लेकिन UCC के लिए बहुत अपोजिशन है। इसका मेन कारण है diverse personal laws. Society different है तो लॉज भी अलग हैं, कस्टमरी प्रैक्टिसेस अलग अलग हैं और ट्रेडिशंस भी अलग अलग हैं। रिलीजियस ग्रुप्स और माइनॉरिटी ग्रुप से स्पेशल रेजिस्टेंस मिलता है क्योंकि उन्हें लगता है इससे उसकी आइडेंटिटी खतरे में है। लैक ऑफ पॉलिटिकल विल और कंसेंसस भी इसका एक कारण है। फिर भी UCC के बहुत सारे फायदे हैं, जैसे कि national integrity, secularism, communal conflicts कम होता है, सेक्टेरियन कॉन्फ्लिक्ट्स भी कम होते हैं, इक्वलिटी, फ्रेटर्निटी वैल्यूज़ को प्रमोशन मिलता है और जेंडर इक्वलिटी भी मिलती है। That's it from my side. For more such videos, stay tuned. Thank you.